नमस्कार, CMN news पर खास कार्यक्रम रूबरू देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ कनिका। लोकसभा चुनावों को लेकर 7 चरणों में बीती 19 मई को मतदान खत्म हो गया। हालांकि आज भी कई जगहों पर रीपोलिंग जारी है। उम्मीदवारों की किस्मत ईवीएम में कैद हो गई है और कल यानी 23 मई को ईवीएम का पिटारा खुलेगा। जैसे ही ये पिटारा खुलेगा वैसे ही कई उम्मीदवारों के चेहरे पर खुशी होगी तो कईयों के चेहरे पर गम भी दिखेगा। हालांकि एग्जिट पोल बीजेपी को जिता रहे हैं, लेकिन विपक्ष और कई उम्मीदवार ये मानने को तैयार नहीं है। लेकिन आपको बता दें कि कोई कुछ भी माने, कोई कुछ भी कहे, फैसला कल हो ही जाएगा कि सत्ता पर कौन विराजमान होगा, कौन इस चुनाव में किंग मेकर की भूमिका निभाएगा, कौन जीतेगा और कौन हारेगा, ये तो कल पता चल ही जाएगा। लेकिन आज बीजेपी क्या कह रही है लोकसभा चुनाव में जीत को लेकर? क्या इस चुनाव में बीजेपी अपने दम पर सरकार बनाएगी या फिर बीजेपी को भी गठबंधन की जरूरत पड़ेगी? आज इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हरियाणा हज राज्य कमेटी के मीडिया कोऑर्डिनेटर खुर्शीद आलम जी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका इस स्टूडियो में आने के लिए।
धन्यवाद आपका।
आलम जी, सबसे पहले तो आपको बधाई, तमाम एग्जिट पोल आपको जिता रहे हैं, लेकिन विपक्ष है कि मानता ही नहीं है, इस बारे में क्या कुछ कहेंगे?
सबसे बड़ी बात तो यह है कि सबसे पहले आपने हमें और हमारी पार्टी को और नरेंद्र मोदी जी को बधाई दी, इसके लिए मैं आपको और आपके चैनल को बधाई दूंगा। रहा विपक्ष, विपक्ष का कहीं कुछ दम नहीं है, ना ही विपक्ष अपने आप को कहीं खड़ा कर पा रहा है। तो उसका तो एक नारा है मोदी जी को हटाने का, तो वो कहीं भी खड़े और कहीं भी अपने आप को मजबूती से लड़ते हुए नजर नहीं आए।
आलम जी, विपक्ष ने कई बार कई दफा कोशिश की कि इस बार चुनाव में जीत उनकी हो, लेकिन क्या वाकई आपको लगता है कि इस बार गठबंधन जीतेगा या फिर फिर से बीजेपी की जीत होगी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी आज भारतवर्ष में सबसे शक्तिशाली पार्टी है और सबसे ज़्यादा जनसंख्या जो वोटर्स की और सदस्य की वो भारतीय जनता पार्टी के पास है।
जी।
और आज गठबंधन का कहीं भी कोई जोड़ नहीं है। गठबंधन के ऐसे भी नेता हैं जो हमारे राष्ट्रीय नेताओं से संपर्क में हैं अभी से कि कल हमें भी अपने साथ शामिल कर लें, हम भी आपके पास आने के लिए तैयार बैठे हैं। तो इसलिए मैं मानता हूं कि गठबंधन तो टूट चुका है, गठबंधन का वजूद खत्म हो चुका है। सिर्फ एक ही वजूद है और एक ही नारा है, वो है भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी जी।
आलम जी, अगर विपक्ष की बात मान भी लाए, ठीक है, रिपीट। आलम जी, अगर विपक्ष की बात मान भी ली जाए कि आपका स्पष्ट बहुमत नहीं आ रहा, तो आप क्या करेंगे? क्या आप भी गठबंधन करेंगे? अगर गठबंधन आपने कर भी लिया तो क्या वो महामिलावटी नहीं होगा? क्योंकि पीएम मोदी हमेशा गठबंधन को महामिलावटी या फिर महागठबंधन बताते आए हैं।
देखिए, हमारी भारतीय जनता पार्टी के साथ में हमारे राष्ट्रीय नेताओं ने कई दल, अपना दल हमारे साथ है, लोक जनशक्ति पार्टी हमारे साथ है, शिवसेना हमारे साथ है, बहुत सी पार्टियां हमारे साथ भी हैं। उनका सहयोग हमें मिल रहा है, उनका सहयोग हमारे साथ है। सत्ता में आने के लिए गठबंधन जो बनाया गया था, उस गठबंधन को टूटते हुए, गिरते हुए आप अब से मात्र 13 घंटे के बाद देखेंगे कि वो धराशायी हो जाएगा। और भारतीय जनता पार्टी अपने आप की वजूद के साथ, भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी दल अपने आप में जीत रहे हैं, अपने आप में मजबूती के साथ हैं, अपने साथ शक्ति के साथ हैं। और आप ये देखना, जो गठबंधन गठबंधन है, गठबंधन कहीं नहीं था। गठबंधन था मात्र चोरों का, गठबंधन था मात्र उन लोगों का जिन्होंने कालाबाजारी कर कर, जिन्होंने काला धन इकट्ठा कर कर एकजुटता जाहिर की थी। मगर माननीय मोदी जी के सामने, भारतीय जनता पार्टी के सामने सारे धराशायी हो गए। और आने वाले चंद 13 घंटे के बाद आप देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी का वर्चस्व, भारतीय जनता पार्टी का नारा और भारतीय जनता पार्टी का जो झंडा है वो लहराएगा। और पुनः आप ये देखना कि फिर एक बार नरेंद्र मोदी जी इस देश की गद्दी पे विराजमान 13 घंटे के बाद पुनः, अव्वल मैं तो यही कहना चाहूँगा कि वो गद्दी पे हैं और गद्दी पर ही रहेंगे। तो इसमें विपक्ष को मैं ना कहीं गठबंधन में मानता हूँ, ना ही हमारी पार्टी गठबंधन की बात करती है। हमारी पार्टी सहयोगियों की बात करती है। हमारी पार्टी के अंदर हमारे राष्ट्रीय नेताओं ने सबको अपने साथ सहयोगी दल लेकर साथ चल रहे हैं। सहयोग कल भी है और आगे भी जारी रहेगा।
जी, यहाँ विपक्ष या फिर अन्य पार्टियों के समर्थकों का कहना है कि अगर बीजेपी उम्मीदवार पीएम मोदी के नाम पर ना वोट मांगकर खुद के नाम पर वोट मांगते हैं तो वो खुद की जमानत भी नहीं बचा पाते। आपको क्या लगता है, कितना दम है विपक्ष की बातों में?
ऐसा है, हाँ देखिए मोनिका जी, इसमें ऐसा है, आप क्योंकि एंकर हैं, एडिटर हैं, आप कुछ भी कह सकते हैं। जहाँ तक सवाल है मोदी जी का, मोदी जी प्रधानमंत्री के लिए नॉमिनेट हैं, उनका नाम डिक्लेयर है, तो स्वाभाविक है देश के प्रधानमंत्री के नाम पर वोट लिया जाएगा।
आलम जी, अगर बात यहाँ हरियाणा की करें तो हरियाणा में कितनी झोली आपको भरती हुई दिखाई दे रही है यहाँ?
और हरियाणा में तो हमारी 10 सीटें हैं, 10 की 10 हमारी झोली में हैं। और यहाँ जहाँ नरेंद्र मोदी जी का लोगों के दिलों में प्यार है, वहीं आदरणीय हमारे प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी, जिनके प्रति यहाँ की जनता पूर्ण रूप से समर्पित है, कारण कि हरियाणा एक हरियाणवी एक का जो नारा इन्होंने दिया है, किसी के साथ कोई भेदभाव विकास कार्यों में नहीं किया, जिससे हम किसी को ये नहीं मानते कि हमारे साथ पूरे प्रदेश में 10 की 10 सीटों पर किसी के साथ मुकाबला है। यहाँ पे हम 10 की 10 सीटें जीत रहे हैं और 10 की 10 सीटें जीत कर माननीय नरेंद्र मोदी जी की ताकत को और ज़्यादा संगठित कर और ज़्यादा मजबूत करने का कार्य हरियाणा से ही शुरू करेंगे।
जी। हिसार, अंबाला, सिरसा, रोहतक, सोनीपत में बीजेपी उम्मीदवारों को कई उम्मीदवारों को सीधे तौर पर कांटे की टक्कर दे रहे हैं, तो आप कितने आश्वस्त हैं अपनी जीत को लेकर?
देखिए, कांटे की टक्कर तो नहीं मैं मान सकता कहीं भी। यह है कि विपक्षी हैं, उनको चुनाव लड़ना चाहिए और चुनाव लड़ा है उन्होंने। चुनाव लड़ने का अधिकार उनका अपना था, मगर वोट देने का अधिकार जनता का था। जनता ने जो वोट दिया है वो भारतीय जनता पार्टी को दिया है, नरेंद्र मोदी जी को दिया है और मनोहर लाल जी को दिया है। तो इसमें मैं कहीं भी कांटे की टक्कर नहीं मानता। और विरोधियों का तो आपको पता ही है कि सारे अपना आप पे धराशायी हुए बैठे हैं, तो उनके पास तो कोई जन समर्थन हरियाणा प्रदेश से नजर नहीं आ रहा।
अनुप जी, इस बार आपको क्या लगता है, कई बार विपक्षियों ने जनता को बरगलाने की कोशिश की है भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, क्या लगता है आपको, क्या उनके बरगलाने से, क्या उनकी नीतियों से जो वो वोट पाने की राजनीति करते हैं, क्या कुछ असर पड़ेगा बीजेपी के वोटिंग पे?
देखिए, जनता को बरगलाने के लिए इन लोगों ने षड्यंत्र रचे हैं, झूठ सच नारे, झूठ सच भाषणबाजी की हैं, मगर जनता ने नकार दिया है। जनता ने उनकी रैलियों में भी जाना, जनता ने उनको अपने गलियों में आने से, जनता ने उनकी सभाओं में जाने से अपने आप को बचा कर रखा है। आपके सामने उदाहरण है कि हरियाणा के अंदर जहाँ जहाँ भी रैली हुई वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की रैलियों में जनता इतनी गर्मी के बावजूद घंटों घंटों बैठकर अपने प्रिय नेताओं के इंतज़ार में रही है और उनके भाषण सुनकर उनको समर्थन देने को आश्वस्त किया है। और उसी जनता के प्यार और जनता के आशीर्वाद से हमारे भारतीय जनता पार्टी के 10 के 10 उम्मीदवार जीत के आएंगे। किसी के बरगलाने से कोई नहीं बरगलाया। अब हरियाणा की जनता जागरूक है, हरियाणा की जनता श्री नरेंद्र मोदी जी के साथ है, हरियाणा की जनता श्री मनोहर लाल जी के साथ है। इसमें विपक्ष और बरगलाने के किसी का कोई फायदा नहीं हो पाया।
एक तरफ तो विपक्ष ने कोशिश की बरगलाने की, लेकिन क्या लगता है आपको कि इन 4.5 सालों में जो भी कार्य बीजेपी की तरफ से किए गए, नोटबंदी से लेके जीएसटी तक, क्या इसका असर पड़ेगा इस बार वोटिंग पे? क्योंकि कई बार जो व्यापारी थे वो भी जीएसटी को लेकर नाराज दिखे, नोटबंदी से जनता भी नाराज दिखी, कई ऐसे मुद्दे हैं जिनसे जनता का समर्थन नहीं मिला, वो नाराज दिखे बीजेपी से। क्या आपको लगता है इस बार इन कमियों की वजह से कहीं ना कहीं हार हो सकती है?
देखिए, हार शब्द तो आप हटा दीजिए, हार शब्द तो भारतीय जनता पार्टी के लिए ख़त्म हो गई, विजय श्री इनके लिए रह गया और विजय श्री ही रहेगा। रहा जहाँ तक सवाल, आपने ये कहा नोटबंदी का, नोटबंदी का आप आज के रेट देखिए कि इसको जनता को, हर व्यक्ति को कितना इससे लाभ हो रहा है।
जी जी।
जहाँ तक के विरोधियों का सवाल है, विरोधियों के पास कोई मुद्दा नहीं था, विरोधियों के पास कोई ऐसा नारा नहीं था, विरोधियों के पास ऐसी कोई बात नहीं थी जिसको वो लेकर समाज के बीच में जाए, जनता के बीच में जाए। नोटबंदी को लोगों ने स्वीकारा और कहा कि कल हमें विपक्षियों ने आगे भड़काने का कार्य किया, मगर आज हमें ये मालूम हो गया है कि नोटबंदी करके मोदी जी ने बहुत अच्छा कार्य किया है और इससे देश उन्नति की ओर जा रहा है। निश्चित रूप से कल इसका लाभ हमें ही सबको होगा, ये जनता मानती है।
आपने कहा कि हम 10 की 10 सीटों पर जीत रहे हैं, लेकिन सिरसा की अगर बात करें तो डेरा प्रेमियों ने सीधे कांग्रेस उम्मीदवार को समर्थन दिया है, जिससे बीजेपी की राह आसान नहीं है।
देखिए, सिरसा की सीट पर डेरा प्रेमियों ने ऐसा कुछ नहीं है, किसी एक व्यक्ति के कह देने से डेरा प्रेमी इस टाइम एकजुटता में नहीं है।
जी
डेरा प्रेमी बिखर चुका है। उनके डेरा प्रेमी के जो राम रहीम साहब हैं वो वर्तमान में जेल में हैं, तो उनका कोई ऐसा संदेश नहीं आया कि किस पार्टी के लिए वोट करा जाए।
जी।
रही स्थानीय नेताओं का, स्थानीय व्यक्तियों का, किसी ने किसी के लिए नारा दिया है, किसी ने किसी के लिए नारा दिया है। और ख़ास तौर से मैं आपको ये भी बता दूं कि सिरसा के अंदर भारतीय जनता पार्टी के लिए डेरा प्रेमियों का सबसे ज़्यादा समर्थन मिला है, सबसे ज़्यादा आशीर्वाद मिला है। और आप ये देखना कि सबसे अच्छी सीट हमारी डेरा प्रेमियों के द्वारा ही सिरसा की भी हम अच्छे वोटों से जीत कर आएंगे।
रोहतक से बीजेपी उम्मीदवार अरविंद शर्मा क्या 15 सालों से सांसद की गद्दी पर बैठे दीपेंद्र हुड्डा को हिला पाएंगे?
अरविंद शर्मा राजनेता हैं, अरविंद शर्मा सामाजिक कार्यकर्ता हैं, अरविंद शर्मा जमीन से जुड़े हुए नेता हैं। अरविंद शर्मा के अंदर भारतीयता की एक कटुता भरी हुई है। रहा सवाल दीपेंद्र हुड्डा का, दीपेंद्र हुड्डा तो एक अपने जो कहना चाहिए कि अपने वोट बैंक को भी रोक नहीं पाया। जो उन्होंने एक नारा दिया था वोट बैंक का, जो उन्होंने दंगा कराया था, तो वो दीपेंद्र हुड्डा और भूपेंद्र हुड्डा का कराया हुआ था। उस दंगे के कारण जाटों को बरगलाने का काम दीपेंद्र हुड्डा और भूपेंद्र हुड्डा ने किया था, मगर वहाँ के जाटों ने उन्हें नकार दिया है। वहाँ हमारे धनखड़ जी हमारे कैबिनेट के मंत्री हैं, उनको अपना उन्होंने नेता माना है और उनके नेतृत्व में हमारे जो सांसद वहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं शर्मा जी, निश्चित रूप से विजय श्री प्राप्त करेंगे। और मैंने पहले भी इस बात को आपको कहा है कि पूरे प्रदेश में 10 की 10 सीटों पर कहीं भी कोई सोचने और संकोच करने वाली बात नहीं है। हम 10 की 10 सीटें जीतकर विजयश्री प्राप्त कर माननीय नरेंद्र मोदी जी की झोली में डालेंगे।
आलम जी, एक आखिरी सवाल आपसे, क्या आपको वाकई लगता है कि मुस्लिम समाज ने खुलकर इस चुनाव में बीजेपी को सपोर्ट किया? अगर हाँ तो क्यों और अगर नहीं तो क्यों?
देखिए, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है और मैं मुस्लिम हूँ, हरियाणा हज कमेटी से हूँ। आज हमारे हरियाणा हज कमेटी के चेयरमैन जनाब चौधरी औरंगजेब साहब भी आए हुए थे, उनसे भी काफ़ी देर बैठ के चर्चा हुई और चर्चा होने के बाद में उन्होंने भी मेवात से कभी हमें मुस्लिम समाज का वोट भारतीय जनता पार्टी के लिए नहीं मिलता था, मगर अब की बार वहाँ भी 25% से ज़्यादा मुस्लिम समाज का वोट भारतीय जनता पार्टी को मिला है। और पूरे हरियाणा में कहीं 20% तो कहीं 25% तो कहीं 20% से कम तो मिला ही नहीं। और हमारी करनाल लोकसभा सीट पर जहाँ पे संजय भाटिया जी चुनाव लड़ रहे हैं, वहाँ पर 30 से 35% मुस्लिम समाज का वोट निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी को मिला है। और भारतीय जनता पार्टी को वोट मिलने का कारण जो आपने पूछा है कि मिला क्यों, मिला इसलिए है कि नारा पार्टी का जो नाम है भारतीय, हम सब भारतीय हैं, हमें एक साथ जुड़ना होगा। जनता पार्टी यानी कि जनता की सबकी पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी किसी एक वर्ग की पार्टी नहीं। या विरोधियों ने, या ये कहिए कि जो भारतीय जनता पार्टी के विरोध में हैं, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को मुसलमानों के लिए डराकर ये भय पैदा कर दिया था कि भारतीय जनता पार्टी अगर कभी सत्ता में आई तो मुसलमानों को यहाँ से देश का निकाल देगी, देश से बाहर कर देगी, मुसलमानों का नुकसान हो जाएगा। जबकि अब से पहले हमारे भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी जी देश के 3 बार प्रधानमंत्री रहे।
और उन्होंने सभी को एक समानता, एक साथ, एक विचारों से देखा, कोई मतभेद नहीं आया, लोग जुड़े उनके साथ में। आज हमारे केंद्र सरकार में मिनिस्टर भी मुस्लिम समाज से हैं, हरियाणा में 2 मिनिस्टर हमारे मुस्लिम समाज से हैं और हरियाणा में अन्य पदों पर मुस्लिम समाज के पदाधिकारी भारतीय जनता पार्टी के लिए हैं। तो आज मुसलमान ये समझने लगा और ख़ास तौर से पढ़ा लिखा समाज मुसलमान इस बात को मानने के लिए तैयार है कि हमें विरोधियों की पार्टी के विचारों को ना मानते हुए हमें अपने देश की रक्षा के लिए, हमें भारत की मजबूती के लिए, हिंदुस्तान को ताकत देने के लिए आज अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है तो वो भारतीय जनता पार्टी की ज़रूरत है, नरेंद्र मोदी जी की ज़रूरत है और हरियाणा में मनोहर लाल जी की ज़रूरत है। तो आज देखना आप आगे आने वाले विधानसभा के चुनाव में मुसलमान 50 से 60% तक मुसलमान भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। और आपकी जानकारी में ये भी मैं डाल दूं कि माननीय यशस्वी मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने हरियाणा के अंदर 5 नगर निगम के चुनाव में निष्पक्ष पहली बार डायरेक्ट चुनाव कराया मेयर पद पर। तो सभी जगहों पर यानी कि सब पांचों की पांचों मेयर के लिए भी मुस्लिम समाज ने खुलकर सामने आकर मेयर पद के लिए अपने भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को जिताया है। चाहे वो जमुनानगर ले लें आप, करनाल ले लें आप, पानीपत ले लें आप, रोहतक ले लें आप, पांचों जगह से हमारे जो उम्मीदवार जीत के गए हैं उसमें हिस्सेदारी मुसलमानों की भी रही है। और मुस्लिम समाज समझ चुका है कि हम किसी भी, चाहे वो कांग्रेस है, चाहे वो इंडियन नेशनल लोकदल है, चाहे वो जेजेपी है, मतलब अन्य पार्टियों के अंदर कोई दम नहीं है। वो सिर्फ लोगों को डराकर, उनको बहकाकर वोट हासिल करते हैं और फिर अपना उल्लू सीधा करते हैं। भारतीय जनता पार्टी जो कहती है वो करती है। सबका साथ सबका विकास, हरियाणा एक हरियाणवी एक का नारा देकर हमारे दोनों राष्ट्रीय नेताओं ने ये साबित कर दिखाया है कि हम सब एक हैं और हम सब एक ही बनकर रहेंगे। जय हिंद, जय भारत। आपका धन्यवाद।